नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील आप सभी को SK study times YouTube channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे आज जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। दोस्तों इस टॉपिक में सारा प्रश्न हमारे सौरमंडल से होगा जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों इस टॉपिक से कम से कम दो से चार प्रश्न मिल ही जाते हैं, तो इस टॉपिक को आप लास्ट तक देखिए बिना स्किप किए हुए और इस वीडियो का लाभ लीजिए। दोस्तों अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक की। दोस्तों तो क्वेश्चन नंबर एक में क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर एक में कहता है ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, ओजोन परत जो है किस मंडल में पाई जाती है, तो ओजोन परत दोस्तों आपका समताप मंडल में पाया जाता है, जिसका ओजोन परत यानी कि ओ थ्री का इसका रासायनिक नाम होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो की। तो क्वेश्चन नंबर दो में कहता है कि पृथ्वी के जो है सबसे निकट यानी कि पृथ्वी के जो सबसे करीब स्थित मंडल है वह कौन सा मंडल है, तो वह सबसे निकट मंडल है क्षोभ मंडल, पृथ्वी के सबसे निकट मंडल है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहता है सूर्य का समीपतम ग्रह यानी कि सूर्य के सबसे पास वाला जो ग्रह है वह कौन सा ग्रह है, तो सूर्य के सबसे पास ग्रह कौन सा है, वह बुध ग्रह है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर अगर चार की बात करते हैं दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर चार में देखते हैं कि सूर्य से सर्वाधिक, जी हाँ दोस्तों, सूर्य से सर्वाधिक दूर स्थित ग्रह जो है कौन सा, यानी कि उस वो था क्या सबसे पास ग्रह था और ये क्या सबसे जो दूर है, तो वह सबसे दूर ग्रह कौन सा है, वरुण सूर्य से बहुत ही दूरी पे है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अगर करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की बात, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में कहता है सौर मंडल में कौन सा अत्यधिक तीव्र चमकीला ग्रह होता है। जी हाँ दोस्तों, सौर मंडल में कौन सा अत्यधिक चमकीला ग्रह होता है, तो वह आपका होता है दोस्तों शुक्र होता है। ठीक है दोस्तों, आंसर किसके साथ चला जाएगा, शुक्र के साथ आंसर चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहता है कि रात्रि के समय में आकाश में कौन सा ग्रह दिखता, लाल दिखता है। जी हाँ दोस्तों, रात्रि के समय में आकाश में कौन सा ग्रह जो है लाल दिखता है, तो वह आपका मंगल ग्रह हो जाएगा, लाल दिखता है। लाल ग्रह के नाम से भी मंगल ग्रह को जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं तो कहता है पृथ्वी का जो सर्वाधिक मात्रा, पृथ्वी पर जो है सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व जो है वह कौन सा है। जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला जो तत्व है वह कौन सा है, तो वह हो गया आपका ऑक्सीजन सबसे ज्यादा मात्रा में पृथ्वी पर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट में कहता है सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह जो है वह कौन सा है। जी हाँ दोस्तों, सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह जो है वह <coughs> कौन सा है। ठीक है, तो वह हो गया आपका सी चला गया, सी ग्रह जो है सबसे उपग्रह वाला ग्रह हो गया आपका, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका है हमारा सौर मंडल का कौन सा कौन सी आकाशगंगा में स्थित है? हमारा सौर मंडल कौन सी आकाशगंगा में उपस्थित है या स्थित है, ठीक है। तो ये जो है एरावत पथ जो है, एरावत पथ में क्या है, हमारा सौर मंडल स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन की। तो क्वेश्चन नंबर टेन में कहता है कि भोर की तारा, जी हाँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं कि भोर का तारा किसे कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों भोर का तारा किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है सूर्य शुक्र को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन की। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में कहता है कि आकाश में, जी हाँ दोस्तों आकाश में सबसे चमक चमकदार तारा जो है वह कौन सा है? तो आकाश में सबसे चमकदार तारा होता है साइरस, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बृहस्पति का अध्ययन, जी हाँ दोस्तों बृहस्पति का अध्ययन करने वाला उपग्रह कौन है? जी हाँ दोस्तों बृहस्पति का अध्ययन करने वाला जो है उपग्रह वह कौन सा है? तो वह आपका कौन सा हो गया, वाइजर फर्स्ट है, ठीक है, वाइजर फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह की। तो क्वेश्चन नंबर तेरह में हम लोग क्या देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह की टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? जी हाँ दोस्तों टाइटन जो है एक उपग्रह ग्रह है, किस ग्रह, ये टाइटन जो उपग्रह है वह किस ग्रह का है? तो ये आपका हो गया शनि ग्रह का उपग्रह कौन सा है, टाइटन है, ठीक है, टाइटन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में हम लोग देखते हैं बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? जी हाँ दोस्तों बिना उपग्रहों वाला जो ग्रह है वह कौन सा है? तो वह आपका हो गया बुध और शुक्र दोनों जो है बिना उपग्रहों वाला। इसे याद करने का सबसे आसान ट्रिक, जिसके नीचे हर शुक्र लगा हुआ है उसमें कोई भी उपग्रह नहीं है, तो यानी कि बुध और शुक्र में कोई भी उपग्रह नहीं है, इसको याद रखिएगा हमेशा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में देखते हैं कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो है कौन सा है? जी हाँ दोस्तों पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है वह कौन सा है? तो वह है आपका चंद्रमा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर की बात करते हैं दोस्तों, अंतरिक्ष में तारा तारामंडलों की कुल संख्या कितनी है? जी हाँ दोस्तों अंतरिक्ष में तारामंडलों की कुल संख्या जो है वह कितनी है? तो वह है अठासी, ठीक है, एट्टी एट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर सत्रह की। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में कहता है सूर्य के निकट का तारा, सूर्य के सबसे निकट जो है कौन सा तारा है? तो वह है आपका यही है प्रो, प्रोक्सिमा सेंचुरी तारा जो है सूर्य के सबसे निकट है। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अठारह में वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा होती है कितनी होती है? जी हाँ दोस्तों वायु में जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू की जो मात्रा होती है वह कितनी होती है, परसेंटेज में पूछ रहा है तो वह होता है आपका zero point zero three percent होता है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बात करते हैं बी उन्नीस की। तो वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत कौन सा होता है? जी हाँ दोस्तों वायुमंडल की सबसे जो ऊपरी परत होगी वह कौन सा होगा? तो सबसे ऊपरी परत होती है बहिर्मंडल, ठीक है, और सबसे निचली परत क्षोभमंडल।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20 की कि चंद्रमा के चंद्रमा के जो प्रकाश होता है, प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है? जी हाँ दोस्तों, चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर आने में जो है कितना समय लगता है? तो वह लगता है लगभग 1.3 सेकेंड का समय लग जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 21 की। तो क्वेश्चन नंबर 21 की बात, क्वेश्चन नंबर 21 कहता है चंद्रमा द्वारा चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा में लगा समय जो होता है वह कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा करने में जो समय लगता है वह कितने दिन का होता है, कितने घंटा का होता है, इस तरह से पूछा गया है क्वेश्चंस। तो ये हो जाएगा आपका यानी कि 27.3 दिन लगता है, 27.3 दिन लगता है चंद्रमा को एक पृथ्वी की परिक्रमा करने में। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 22 की कि मौसम घटनाएं किस मंडल में घटती है? जी हाँ दोस्तों, मौसम घटनाएं जो होती है वह किस मंडल में घटती है? तो मौसम घटनाएं अधिकतर कहाँ घटती है? क्षोभ मंडल में ही घटती है। ठीक है दोस्तों, सबसे निचली मंडल जो है क्षोभ मंडल में ही घटती है। क्वेश्चंस की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की, जो वायु है एक क्या है? वायु क्या है? एक ठोस है या द्रव्य है या गैसों का मिश्रण है या इनमें से कोई नहीं। तो क्या है दोस्तों? तो वायु जो है आप एक का मिश्रण है जिसमें कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन सभी क्या है, मिश्रित है। ठीक है, जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 कहता है ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला जो तत्व है वह कौन सा है? तो ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है आपका हाइड्रोजन, सर्वाधिक मात्रा में ब्रह्मांड में। और जब वायुमंडल पूछेगा तो नीचे हो जाएगा आपका ऑक्सीजन। ठीक है, इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन नहीं होना है, ध्यान से परीक्षा में इसका आंसर देना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 25 की अगर बात करते हैं तो इसमें कहता है परावैगनिक किरणें किरणों से रक्षा करती है कौन? जी हाँ दोस्तों, परावैगनिक किरणों से रक्षा जो करती है वह कौन सी गैस करती है? नाइट्रोजन गैस करती है, ऑक्सीजन, ओजोन गैस करती है या हाइड्रोजन गैस करती है? तो परावैगनिक किरण से जो रक्षा करती है ओजोन गैस करती है O3, और ऑक्सीजन का हो जाता है आपका O2। इसलिए इसमें कंफ्यूजन नहीं होइएगा, हो सकता है कहीं पे इस तरह से दे दिया जाए, यहाँ O2 दे दिया जाए और यहाँ पे आपको O3 दे दिया, ओ सॉरी O2 दे दिया जाए यहाँ पे, और यहाँ पे आप O3 दे दिया जाए, तो कंफ्यूजन नहीं होना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 26 की। तो क्वेश्चन नंबर 26 में कहता है नीला ग्रह। जी हाँ दोस्तों, नीला ग्रह जो है कहा जाता है, किसको कहा जाता है? नीला ग्रह कौन से ग्रह को कहा जाता है? पृथ्वी हो गई, शनि हो गई, शुक्र हो गया, मंगल हो गया। इसमें कौन से ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है? तो वह आपका हो जाएगा पृथ्वी को ही नीला ग्रह कहा जाता है। और लाल ग्रह किसको कहा जाता है? मंगल को। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं दोस्तों, पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह किसे कहते हैं? जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो वह कहा जाता है दोस्तों शुक्र को ही कहा जाता है पृथ्वी का बहन या जुड़वा ग्रह। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 28 की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 28 में कहता है किस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है? जी हाँ दोस्तों, किस ग्रह पर जो है वायुमंडल नहीं है? जिस तरह से पृथ्वी एक ग्रह है, इस पर वायुमंडल है, उस तरह से कौन सा ऐसा ग्रह है जहां वायुमंडल नहीं है? तो वह है आपका इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या किसके साथ चला जाएगा? इनमें से कोई नहीं, यानी कि किस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है, यानी मंगल पे भी मिल चुका है, पृथ्वी पे तो हम लोग हैं ही, शनि पे भी ग्रह है, वायुमंडल है, यानी कि इनमें से कोई नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की, कि सौर परिवार का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, सौर परिवार का यानी कि सौर मंडल में का सबसे बड़ा, सबसे ठंडा जो है ग्रह वह कौन सा है? तो सबसे ठंडा ग्रह आपका होता है, जी हाँ दोस्तों, सबसे ठंडा ग्रह जो होता है वह होता है आपका नेपच्यून का। ठीक है, सबसे ठंडा ग्रह कौन सा होता है? नेपच्यून का। ठीक है दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की बात करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस में क्या कहता है कि किस ग्रह पर सूर्य जो है पश्चिम में उगता है? तो वह क्या हो गया? शुक्र ग्रह जो है वहां पे सूर्य पश्चिम में उगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, वलययुक्त ग्रह जो है वह कौन सा है? वलययुक्त ग्रह जो है वह कौन सा है? तो आपका वलययुक्त ग्रह हो जाता है शनि के साथ आंसर चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कहता है कि ध्रुव तारा जो है किस दिशा में इंगित करता है? ध्रुव तारा किस दिशा को इंगित करता है? तो ध्रुव तारा जो है हमारा उत्तर दिशा को क्या करता है? इंगित करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैतीस की कि तारों एवं सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? जी हाँ दोस्तों, तारों एवं सूर्य की जो ऊर्जा है इसका स्रोत माध्यम क्या है? तो इसका स्रोत आपका हो गया नाभिकीय संलयन के कारण ही सूर्य की ऊर्जा प्राप्त हो पाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, नेपच्यून की जो है खोज किसने की थी? जी हाँ दोस्तों, नेपच्यून की जो है खोज यह किसने किया था? तो यह किया था आपका गैले ने किया था नेपच्यून की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस की, मनुष्य ने पहली बार किस वर्ष चांद पर कदम रखा? जी हाँ दोस्तों, मनुष्य ने पहली बार किस वर्ष चांद पे कदम रखा था? तो वह रखा था पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में चांद पे कदम रखा था मनुष्य। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छत्तीस की, कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग दिखाई देता है कैसा? यानी कि अंतरिक्ष में जो यात्री होता है उस, उसको आकाश का जो रंग होता है वह कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यात्री को जो आकाश का रंग दिखाई देता है वह देता है काला दिखाई देता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सैंतीस की। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस में आता है कि सूर्य की सतह का जो तापमान होता है कितना होता है? जी हाँ दोस्तों, सूर्य की जो सतह का तापमान होता है वह कितना होता है? तो वह होता है लगभग छह हजार केल्विन के आसपास होता है सूर्य का सतह का तापमान। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस की दोस्तों, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह। जी हाँ दोस्तों, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह जो है वह कौन सा है? तो वह है आपका डिमोस है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर उनचालीस की। तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस में देखते हैं क्षुद्र ग्रह स्थित होता है। जी हाँ दोस्तों, क्षुद्र ग्रह जो है स्थित होता है, कहाँ पे स्थित होता है? तो क्षुद्र ग्रह जो है मंगल और बृहस्पति के बीच में स्थित होता है। जी हाँ दोस्तों, क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच में क्या होता है, स्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चालीस की, पृथ्वी के अंदर सॉरी पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन है। जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी का अपने अक्ष पे घूर्णन है, किस दिशा में होता है इसका घूर्णन? तो इसकी जो दिशा होती है वह होती है इसको दोस्तों, इसका जो दिशा होती है ये घूरती है, यानी कि पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी की जो घूर्णन अक्ष है ये अपने ही दिशा में घूमती है। तो इतना ही था दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें। धन्यवाद।